कैंट विधानसभा 175 उम्मीदवार भाजपा के प्रत्याशी बृजेश पाठक का समर्थन डोर टू डोर करते हुए राम उग्र शुक्ला ने टिकट की खुद दावेदारी में रहे राम उग्र शुक्ला लेकिन भाजपा से टिकट न मिलने के बावजूद बृजेश पाठक जी के समर्थन में लगे हुए हैं और उनका बोलना है कि टिकट नहीं मिला तो क्या हुआ, हम यह सरकार जाने नहीं देंगे क्योंकि योगी, मोदी और अमित शाह जैसे नेता हमें दोबारा नहीं मिलेंगे।
मैं अपने मित्र बृजेश पाठक जी के लिए कंपेनिंग करने आया हूँ और मोदी योगी जी के विचारों से या हमारे देश को इतना नाम वर्ल्ड लेवल पहुँचा है तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि फिर से योगी जी का सरकार बने। इसके लिए सब आए थे, फिर यहाँ पे चार्ज चाय पे चर्चा हुई। आजकल चाय पे हर जगह चर्चा होती है और यहाँ से मतलब बहुत लोग जुड़े हुए हैं इनके, हमारे लोग तो इन लोग
यहाँ के कुछ लोग ऐसे सपा के भी लोग खड़े हुए हैं कांग्रेस के भी खड़े हैं क्या टक्कर किससे रहेगी इनकी?
किसी से इनकी टक्कर नहीं है। पाठक जी ने इतना काम किया है प्रदेश लेवल पे इनका है, ये तो प्रदेश में कहीं भी इनको विधानसभा मिल जाती, ये जीत जाते, बिना प्रचार के जीतने वाले प्रत्याशी हैं।
सर पिछली बार ये कैंट से लड़े थे इस बार यहाँ से लड़ रहे हैं तो कितनी मुश्किलें क्या सामने आएगी?
पिछली बार मध्य से लड़े थे, अब की कैंट से लड़ रहे हैं।
हाँ मध्य से।
इन्होंने चार साल पाँच साल में जितना काम किया है उस वजह से लखनऊ में किसी कहीं से भी लड़ेंगे तो इनको वोट मिलेगा, क्योंकि मैंने कोरोना काल में खुद 125 दिन और पचहत्तर दिन काम किया है। कोरोना में हमारे मंत्री जी ने भी खूब काम किया है, तो मैं पब्लिक से टच में रहता हूँ, तो मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ पाठक जी के लोग यही कहते हैं कि भाई उनके लिए मत कहिए, उनको हम लोग वोट देंगे।
शुक्ला जी आपका आपका टिकट का जो है कि बात चल रही थी ऐसा क्या हुआ कि टिकट नहीं मिला?
और क्या कहना चाहेंगे?
मेरा टिकट लास्ट में कैंसिल हुआ है मुझे पता चला, लेकिन उसकी हमें कोई परवाह भी नहीं है, क्योंकि टिकट तो मैं सामान्य कार्यकर्ता हूँ, हमारे जैसे सामान्य कार्यकर्ता के वजह से ही सरकार बनती है और उसका हमें कोई और नहीं, हमें तो देश के लिए काम करना है ना, हमें तो अपने देश को वर्ल्ड लेवल पे पहुंचाना है। इसलिए मोदी और योगी अमित शाह जैसा हम लोगों को नेता नहीं मिलेगा अगर इनका कहीं से हम कमज़ोर पड़ेंगे। तो सभी लोगों से अपील है कि इनको वोट दें। बाकी इन लोगों से खुद पूछिए, बताएंगे।